तो आप सोच रहे होंगे कि कौन है हमारे आज के खास मेहमान। जी, वो कोई और नहीं, हिंदुस्तान के जाने माने अभिनेता श्री Rajendra gupta जी हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि किस तरह से वो एक व्यावसायिक परिवार से निकलकर एनएसडी और फिर फिल्मी जगत में आए। Stage app presents tenth Chalo theatre national festival में आज हमारे बीच मौजूद हैं हिंदुस्तान के जाने माने अभिनेता श्री Rajendra gupta जी। सर, मैं किरण दत्त आपका चलो थिएटर के मीडिया मंच पर स्वागत करती हूँ।
धन्यवाद।
सर, आप लगभग 50 साल पहले नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के लिए निकल गए थे।
हम्म।
सर, आपके लिए वो कितना मुश्किल रहा होगा एक व्यावसायिक परिवार से निकल कर जाना, और क्या-क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ा उस समय आपको?
उतना ही मुश्किल रहा जितना हो सकता है, क्योंकि नाटक के क्षेत्र में कोई किसी किस्म का करियर तो उन दिनों था ही नहीं।
हम्म, हम्म।
तो स्वाभाविक है माँ-बाप जो है ऐसे हालात के अंदर जब कोई बच्चा एक ऐसी विधा में जाना चाहता है तो उनको लगता है ये तो मतलब शौक तक तो समझ में आने वाली बात है, लेकिन उसको प्रोफेशन कैसे बना सकते हैं। तो इसलिए जो भी एक स्वाभाविक रिएक्शन किसी का भी हो सकता है माँ-बाप का, क्योंकि हर माँ-बाप अपने बच्चे का की बेहतरी और उसका बेहतर भविष्य चाहते हैं।
जी।
तो वही उसी तरह के हालात मेरे यहाँ भी थे, कोई अलग कुछ खास नहीं थे।
जी। हम्म।
आ, इतना ज़रूर है कि शायद जहाँ पर बच्चों को स्वयं ही अपना भविष्य, अपना सब कुछ खुद ही करना होता है, वहाँ शायद इतनी सोच विचार या उसके पीछे इतना ध्यान नहीं दिया जाता। ठीक है, आपको मेहनत करनी है, खुद ही अपनी, अपना जीवन बनाना है, तो ठीक है, अब ऐसी लाइन चुननी है, बहुत मुश्किल है जो आप चुन लीजिए।
जी। हम्म।
लेकिन जहाँ पर थोड़ा पैतृक रूप से एक आपके पास एक बिजनेस की संभावनाएँ जो बच्चों को ऑटोमेटिकली बिज़नेस करना होता है जिनके माँ बाप का ठीक ठाक अच्छा खासा बिज़नेस हो या फैक्ट्री वगैरह हो तो वहाँ तो स्वाभाविक रूप से बच्चे वही करते हैं।
हम्म।
इसलिए वहाँ थोड़ा ज़्यादा और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है।
जी जी।
स्वीकार नहीं कर पाते क्या एक अच्छी खासी एस्टेब्लिश्ड लाइफ जो आपको मिल सकती है उसको छोड़कर आप एक ऐसी दुनिया में जाना चाहते हैं जिसका जिसके बारे में ना तो कोई जानता और ना जिसका भविष्य किसी को नहीं मालूम।
जी।
तो <laughs> ठीक है।
सर आप भी कहीं ना कहीं उसी परिवार से बिलोंग करते हैं जहाँ पर बिज़नेस करते थे।
जी।
तो फिर आपके लिए भी तो मुश्किल रहा होगा ना सर? मतलब आपने किस तरह से रुख मोड़ा थिएटर की तरफ?
नहीं नहीं, कोई देखिए उतना ही मुश्किल होता है जो बड़ा नॉर्मल मुश्किल है, उसका कोई इलाज नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
होता क्या है, बच्चा कुछ करना चाहता है, वो जिद पकड़ ली है उसने, माँ बाप क्या करेंगे?
जी।
दो तीन चीज़ें होती हैं उनके पास, समझाएँगे, कोशिश करेंगे कि भाई समझ जाए, डांटेंगे, उसके बाद भी नहीं समझेगा तो क्या करेंगे?
जी।
या तो बच्चा मान जाए या माँ बाप मान जाए।
जी।
ज़्यादातर होता ही है कि मुझे लगता है माँ बाप मानते हैं, क्योंकि माँ बाप अल्टीमेटली बच्चे को नहीं छोड़ सकते। वो हार कर, थक कर, ज़बरदस्ती रो कर, पीट कर मानते हैं, मान जाते हैं।
जी जी।
उसको मान जाना कहिए या क्या करें, मरता क्या ना करता, मजबूरी का नाम।
जी जी। तो सर आपको पहले कब पता चला रंगमंच के बारे में जिससे आप अट्रैक्ट हुए या आपने सोचा कि हाँ यार मुझे यही करना है, मुझे एक्टिंग ही करनी है?
आ, मैं यूँ तो मुझे याद पड़ता है, मैंने हाई स्कूल में भी पानीपत में नाटकों में भाग लिया। नाटक मतलब आमतौर पर स्कूल कॉलेजेस में, स्कूल के लेवल पर स्पेशली वो होते थे एनुअल फंक्शंस जो होते हैं ना स्कूल के एनुअल फंक्शन, उसमें इस तरह की कुछ एक्टिविटीज़ होती थी गाने की या कि नाटक वगैरह की।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो मुझे याद है, मेरे शायद मैं आठवीं क्लास में था या छठी क्लास में, मुझे याद नहीं, एक नाटक हुआ था हमारे यहाँ।
हम्म हम्म।
हमारे एक टीचर थे जो इंटरेस्टेड थे नाटकों में, वैसे तो वो अंग्रेज़ी पढ़ाते थे, राजेंद्र मल्होत्रा।
जी।
तो उन्होंने एक नाटक किया करवाया था हम लोगों के साथ, महाराणा प्रताप और आ, उनके एक वो थे कोषाध्यक्ष, क्या भामाशाह, उनकी ज़िंदगी पर एक नाटक करवाया था जिसमें मुझे उन्होंने महाराणा प्रताप की भूमिका दी थी।
जी।
तो तब मैंने वो किया था। उसके बाद मतलब गलियों में स्कूल छोटे लेवल पर भी हम रामलीला के दिनों में खूब नाटक वाटक जितना कर सकते हैं बच्चे, जितना आता है या देखते हैं थोड़ा बहुत, उसको रिपीट करने की कोशिश करते हैं, वो करते थे।
हम्म हम्म। जी।
नाटक देखा करता था बहुत मैं जब रामलीला के दिनों में जब नाटक मंडलियाँ आती थी और सोशल नाटक करते थे, वो देखने जाता था।
हम्म।
रात को कभी कभी बहुत लेट हो जाता था, दो बज गए, तीन बज गए, नाटक शुरू भी लेट होते थे, ख़त्म भी लेट होते थे। तो वहाँ भी कई बार घर वालों की नाराज़गी सहनी पड़ती थी, कहाँ भटकता है रात को इतने इतने लेट आना जाना। मगर अच्छा लगता था। मतलब आज याद करता हूँ तो मुझे शायद किसी भी और चीज़ में उतना मज़ा नहीं आता था जितना नाटक में आता था। तो वो जाकर कॉलेज में भी करते रहे हम, और कॉलेज कुरुक्षेत्र में वहीं पर मुझे पता लगा हमारे कुछ अपने दोस्त जो हमारे सीनियर थे और नाटकों में हिस्सा लेते थे,
हम्म। जी।
उनके साथ बात करते करते पता लगा दिल्ली में कोई नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा नाम की चीज़ है कि वहाँ आप जाना चाहें तो।
हम्म
तो मैं बड़ा एक्साइटेड हुआ, उन्हीं के साथ मैं दिल्ली गया, पता किया, फॉर्म वॉर्म भरा, खैर तो एडमिशन हो गया।
हम्म।
तो कब कैसे इधर पहुंच गया।
सर, जैसे अभी आपने कहा कि आप यूनिवर्सिटी में लोगों से मिले जो कि थिएटर करते थे और वहाँ से आपको नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के बारे में पता चला और फिर आप वहाँ गए। सर, जो आज की हमारी पीढ़ी है वो थिएटर को इतना समय नहीं दे पाती है, लेकिन वो चाहती है कि उसका एनएसडी में एडमिशन हो जाए और वो बॉलीवुड चले जाएं, वहाँ पर जाकर काम करें, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
ठीक है जो वो करते हैं, जो वो सोचते हैं, ये कोई गलत नहीं है,
हम्म।
क्योंकि खासकर आज के बच्चे के सामने एक गोल नज़र आता है उसको। हमारे सामने गोल नहीं था, हमारे सामने तो हम शायद कल्पना भी नहीं कर पाते थे, अंदर ही अंदर शायद चाहते रहे हों सबकॉन्शियस लेवल पर कि हम भी किसी दिन पर्दे पर, बट उसको आ, मतलब यहाँ तक भी कि पूरी तरह से उसकी कल्पना नहीं कर सकते थे या सो देखते भी नहीं थे उस ख्वाब को।
जी।
ख्वाब भी वो अंदर ही दबा रहता होगा, मगर कहीं ना कहीं तो मैं सोचता हूँ अगर एनालाइज किया जाए तो वो रहा ही होगा।
क्योंकि नाटक तो आपको कब देखने को मिलते हैं? रामलीला के दिनों में, है ना?
जी। हम्म।
और कुछ कंपनियाँ आई, चाहे वो लोकल हैं, कुछ बाहर की हैं, नाटक की और चले गए। मगर आपके बच्चे के कोमल हृदय पर उसका इस कदर स्ट्रांग प्रभाव पड़ता है कि वो उसके साथ आत्मसात करने लगता है, उसको वो जीना चाहता है उस जीवन को। वो जो रियल लाइफ में नहीं मिलता। मुझे लगता है बहुत ज़्यादातर ये भी हो सकता है, हर एक की अपनी एक्चुअली नाटक में आने के, नाटक करने के, नाटक की ज़रूरत, अपने अंदर की ज़रूरत के अलग अलग कारण होते हैं हर आदमी के। उसकी उसकी किस तरह की मनस्थिति में वो जीता है, कितना अपने आसपास के बच्चों के साथ, अपने आसपास के समाज, अपने स्वयं के घर के अंदर वो कितना कंफर्ट लेवल है उसका, या कितना वो अकेला और है और मुश्किल होता है उसे एडजस्ट करना या एक नेचुरल नॉर्मल स्वाभाविक रिलेशनशिप दोस्तों या घर वालों के साथ बनाना।
हम्म। जी।
तो वो बहुत सारे अलग अलग कारण हैं जिसकी वजह से नाटक की दुनिया की तरफ आप खींचते हैं।
हम्म।
कई लोग उसके ग्लैमर से प्रभावित होकर उसकी तरफ जाते हैं, कई लोग उस नाम को देखते हैं, शोहरत को, ग्लैम, पैसे को, और कितनी चकाचौंध है उससे प्रभावित होकर जाते हैं। मगर उसकी तरफ जाना, उसके वो मुझे लगता है मैं उसको सिनेमा को और उसको अलग नहीं देखता हूँ, क्योंकि सिनेमा इस कदर हमारे आसपास, हमारे जीवन में इस कदर घर कर चुका है, और तब भी था, आज उससे कई गुना ज़्यादा हो गया है, कि उससे प्रभावित होना, कोई ग्लैमर को लेकर, कोई इमोशनल उसको लेकर, कोई कहानियों को लेकर, कोई उनके उनके पात्रों के साथ इमोशनली अटैच्ड महसूस करता है किसी भी कारण से, मगर उसके प्रति आकर्षण होना बड़ा स्वाभाविक है। और उसको देखकर फिर, क्योंकि और कोई तरीका शायद उसे दिखता नहीं है, तो नाटक उसके आसपास गली मोहल्ले, स्कूल कॉलेज में सब जगह होते रहते हैं, तो वो उनमें अपनी उस इच्छा को जो अनजाने में अंदर घर कर गई है, उसको, उसका मतलब उसको थोड़ा सा पूरा होते हुए शायद देखता है या कोशिश करता है, तो वो नाटक करने लग जाता है। अब उस नाटक करने के पीछे और या करने के बाद भी सीधा वो वहाँ जाना चाहता है, बड़ा स्वाभाविक है ये। ये कुछ गलत नहीं है। इसको जिस तरह से देखा और डिस्कस किया जाता है, वो थोड़ा सा मुझे लगता है नेगेटिव सा देखा जाता है, जो मुझे लगता है बड़ा सूडो अप्रोच है उसको नेगेटिव देखना कि नहीं नहीं फिल्मों में ये तो जाना चाह रहा है।
जी।
तो अरे तो फिल्मों में ही तो जाना चाहेगा, नाटक है कहाँ उसके उसके जीवन में?
जी।
कितने नाटक आप देखते हैं? स्कूल कॉलेज में आपने देख लिए तो देख लिए, अदरवाइज कहाँ आप मनोरंजन के लिए कहाँ देखते हैं उनको? या कभी उसमें देख लिया आपने, क्या बोलते हैं, रामलीला के दिनों में रामायण वगैरह को। तो ठीक है वो। और सिनेमा क्या है? अल्टीमेटली नाटक का ही एक्सटेंशन है ना।
हम्म हम्म
फ़र्क इतना है कि वो लाइव ऑडियंस के सामने है, जिसको सिर्फ़ 200, 500, 700, 300 लोग, 250, 150 लोग देखते हैं, और वो एट ए टाइम सैकड़ों हज़ारों थिएटर्स में देखा जाता है। एक एक थिएटर में पाँच पाँच सौ लोग, एक एक शो में पाँच पाँच शो होते हैं दिन में। कितने करोड़ों लोग उसको देखते हैं, एक हफ़्ते में कितने लाखों लोग देख चुके होते हैं। नाटक सारी उम्र भी आप कर लेंगे, शायद आप पाँच से दस हज़ार पंद्रह हज़ार लोगों तक पहुंचेंगे, पूरे जीवन में बीस हज़ार लोगों तक पहुँच जाएँगे टोटल।
हम्म, जी बिल्कुल।
तो जो असलियत है उससे स्वीकार, अब वो सही है असलियत या गलत है और क्या उसके कारण है, वो एक पूरा अलग विषय है, बट स्वाभाविक है वो।
हम्म हम्म। जी सर, वैसे आपने रामलीला की बात की है, पर आजकल तो रामलीला का प्रचलन भी बहुत कम हो गया है। मतलब बहुत कम जगह है जहाँ पर रामलीला दिखाई जाती है, रामलीला को खेला जाता है। पहले बहुत होता था रामलीला का, मतलब हर जगह।
हमारे बचपन में तो बहुत होता था।
जी, बट आजकल बिल्कुल भी नहीं होता है।
हाँ, करेक्ट है। वो दरअसल कमर्शलाइजेशन इतना हो गया है ना चीज़ों का, और इतना ज़्यादा स्क्रीन एंटरटेनमेंट उपलब्ध है,
जी। हम्म।
फ़ोन पर भी है, टेलीविज़न पर, घर में टेलीविज़न है उस पर है, फ़िल्में तो हैं ही हैं, और लगातार उनकी 24 घंटे आप एक विज्ञापन की पूरी दुनिया में आप जी रहे हैं, जहाँ सबसे ज़्यादा कोई चीज़ आपको प्रभावित करती है, सबसे ज़्यादा झाएँ झाएँ आपके पूरे दिलो दिमाग पे करती है, तो वो विज्ञापन की दुनिया है।
हम्म। हम्म।
और उस सब का ताल्लुक अल्टीमेटली पैसे से है, उसमें खूब पैसा भी लगता है। तो नाटक, रामलीला, कोई भी चीज़ के पास इतना पैसा नहीं है कि वो अपने आप को इतना प्रमोट कर सके। तो जब प्रमोट नहीं कर सकते तो उसकी इतनी चर्चा भी नहीं होती, चर्चा नहीं होती तो उतनी मेहनत नहीं करते, वो पैशन भी नहीं है।
जी। हम्म।
पैशन है लोगों में जो करना चाहते हैं, वो फिर डायरेक्ट डिजिटल माध्यम से या उनसे जुड़ना चाहते हैं, वो रामलीला क्यों करें? पहले करते थे शायद इसलिए ज़्यादा क्योंकि और कोई रास्ता नहीं था उनके पास अपने काम को अभिव्यक्ति देने का, अपने अंदर के एक्टर को या या राइटर को या गाने वाले को, इसलिए भी शायद होते थे बहुत ज़्यादा।
जी। हम्म।
अब वो नाटक बेशक हो रहे हैं बहुत, पूरे पूरे देश में हो रहे हैं, हर छोटे छोटे शहर में हो रहे हैं, मगर आप ये देखिए वो सब के सब नाटक, मुझे तो अब ये लगने लगता है कभी कभी नाटक एक तरह से, एक तरह की एक्सरसाइज इंस्टीट्यूशन हो गई है फॉर सिनेमा, स्पेशली एक्टिंग.
जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
एक्टिंग के लिए वो एक प्रशिक्षण का माहौल एक देता है, प्रशिक्षण के स्कूल बन, इन वे आप उनको कह सकते हैं।
हम्म। जी जी।
नाटक करना, नाटक की संस्थाएं, एक तरह से वो डायरेक्टली उसकी एक्सरसाइज है सिनेमा और टेलीविजन की।
हम्म हम्म हम्म।
वो अपने आप में एंड नहीं है, हो भी नहीं सकता, क्योंकि आप कितने शो कर लोगे, कहाँ से वो पैसा आएगा शो करने का।
बिल्कुल।
जो एक महीने दो महीने रिहर्सल करते हैं, 20 लोग, 25 लोग, कभी-कभी 40 लोग, आप सोचिए उनकी मैन पावर का कितना पैसा एक तरह से उसको पैसे में कन्वर्ट किया जाए, कितनी मेहनत उसमें जा रही है और रिटर्न क्या है। आप ये तो छाप लेते हैं बड़े-बड़े, पैसा इसमें तो लग जाएगा।
जी।
बच्चों को जो एक आदमी काम कर रहा है, एक लड़का डेढ़ दो महीना लगाता है एक नाटक के अंदर, छः छः घंटे रिहर्सल करता है, उसका तो कन्वर्ट ही नहीं हो पाता, उसकी मेहनत तो उसको पैसे के रूप में तो मिल ही नहीं पाती है बिल्कुल।
जी सर।
ये बड़ी विडंबना है।
बिल्कुल।
हम इन चीज़ों पे कर सकते हैं, उन पे नहीं कर पाते।
हम्म हम्म।
<laughs> क्योंकि ये भी ज़रूरी है, क्योंकि इसके थ्रू चलो अपना काम तो हम लोगों को बताएं।
जी बिल्कुल।
नाटक देखने तो लोग नहीं आते, ये दिखा दें हम कि हम ये कर रहे हैं।
हाँ ये ये किया है।
ये अपने आप में बहुत बड़ा विडंबना है, ये आयरॉनिकल फैक्ट है, बड़े विचार करने वाली बात है।
हम्म हम्म
लेकिन यही है, इस तरह की विरोधाभास में हमारा पूरे मुल्क में ज़्यादातर लोग जी रहे हैं, मजबूरी है मगर वो है।
हम्म। सर आपके शुरुआती दिनों में आपने एक धारावाहिक किया था चंद्रकांता नाम से, उसमें आपने पंडित जगन्नाथ का किरदार किया था जो कि काफ़ी प्रसिद्ध भी हुआ था। तो वो किरदार आपको किस तरह से मिला, उस बारे में कुछ बताइए हमें।
किस तरह से मिला था?
जी जी, क्योंकि आपका शुरुआती समय था, आज से करीब,
नहीं, मेरे को तो मतलब जैसे दूसरे सारे रोल मिले वो भी ऐसे ही मिला।
लेकिन उसको बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि प्राप्त हुई है। आज भी अगर आपका नाम लिया जाता है तो कहीं ना कहीं वो किरदार आता है कि हाँ इन्होंने ये किरदार किया था।
हाँ वो ठीक है, वो ठीक है, क्योंकि ये इत्तेफाक होता है।
जी जी।
दरअसल क्या होता है, जहाँ तक प्रसिद्धि की बात आपने कही, तो कोई भी प्रोजेक्ट जब आप करते हैं, सबसे पहली चीज़ तो है कि वो प्रोजेक्ट कामयाब होना चाहिए, वो पसंद आना चाहिए, चाहे वो नाटक है, चाहे वो टीवी है, धारावाहिक है, चाहे सिनेमा है।
हम्म।
वो इतना अच्छा बनना चाहिए कि लोगों को पसंद आए, उसमें इतनी पकड़ होनी चाहिए कि लोग वापस अगला एपिसोड भी देखने को तैयार हों, पहली चीज़।
जी।
दूसरा, अगर उसके अंदर आपका मेजर रोल कोई है, तो अगर वो प्रसिद्ध हो रहा है तो वो मेजर रोल वाला भी अपने आप प्रसिद्ध हो जाएगा, है ना?
हम्म। जी।
तो मगर आप अपने पूरे जीवन में पता नहीं कितनी प्रोजेक्ट्स करते हैं और आप अपनी तरफ़ से वही कोशिश करते हैं जो हमेशा से करते हैं। मैंने हर काम में उतना ही शायद किया होगा। अब वो पसंद आ गया लोगों को और वो टोटल प्रोजेक्ट अच्छी बन गई। उसकी राइटिंग, उसकी मेकिंग, उसके कैरेक्टर्स, उसकी एक्टिंग, उसकी कास्टिंग, सब जाके इतने हिट हो गए, इसलिए वो हो गया। इसलिए आज उसकी चर्चा करते हैं क्योंकि वो मेरा पहला इन ए सेंस इतना लंबा, इतना बड़ा रोल था वो। प्लस सिर्फ़ वो पंडित जगन्नाथ ही नहीं, उसमें मेरा डबल रोल था। जो एक पंडित जगन्नाथ का भाई था, एक नेगेटिव था जो शनि, वो भी बहुत लोगों को पसंद आया।
अच्छा।
तो वो कई बार तो ऐसा लगता था कि मतलब पूरी कहानी उस एक कैरेक्टर और उसके भाई और उसके कई एपिसोड्स तो ऐसे हैं जो सिर्फ़ उन दोनों के इर्द गिर्द वो कहानी बुनी हुई है। और अदरवाइज़ भी पूरे सीरियल के अंदर जो मेन पाँच छः आठ लोग थे उनमें से एक बड़ा की कैरेक्टर था, इसलिए वो सीरियल इतना हिट हुआ तो वो कैरेक्टर हिट हुआ।
हम्म हम्म।
कैरेक्टर जब हिट होता है तो एक्टर का भी इतने से हिट होता है, उसको जाना जाता है।
जी।
और टेलीविज़न का एक और वो है पहलू कि जब कोई कैरेक्टर हिट होता है या सीरियल जब हिट होता है तो फिर वो कैरेक्टर एक्टर को लोग उसी कैरेक्टर के नाम से जाने लगते हैं।
हम्म हम्म।
तो बहुत देर तक आज भी आपकी बात सही है कि बहुत सारे लोग अभी तक कहते हैं वो नहीं भूलता सर आपका चंद्रकांता का पंडित जगन्नाथ।
<laughs> जी। हम्म।
कई लोग शनि को ज़्यादा पसंद करते थे, वो एक अलग बात है, वो व्यक्तिगत पसंद नापसंद की बात है, बट ऐसा करेक्ट है।
हम्म हम्म
और जहाँ तक आपने पूछा मिलने का, तो मुझे कौन से रोल कब कैसे क्यों मिले हैं इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं है, मुझे नहीं मालूम कैसे मिले। मुझे कोशिश मैंने कभी नहीं की किसी भी काम को, काम की कोशिश की है, काम करने की अपनी तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा ईमानदारी से करना, अच्छा बुरा तो ऑडियंस बताती है, वो मैंने कोशिश हमेशा की है। लेकिन काम कैसे मिले वो मुझे कोशिश ना तब आती थी ना आज आती है, ना मुझे पता क्यों कोई मुझे कास्ट करता है, वो अपने आप ही।
<laughs> ये तो सर आपका बड़प्पन है, आप ये कह रहे हैं कि कोई मुझे क्यों कास्ट करता है।
नहीं नहीं, वो असलियत बता रहा हूँ, आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ मैं।
जी जी जी।
काम कैसे मिला मुझे नहीं मालूम। आज भी अक्सर लगता है कौन कब आएगा काम, मुझे नहीं मालूम होता कौन सा काम आएगा, कब आएगा, कैसे आएगा।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म। सर आप हमारे युवाओं को, हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
कोई ऐसा मेरे पास संदेश नहीं है, मैं कोई संदेश वाहक नहीं हूँ और ना मैं कोई बहुत बड़ा मैंने कोई अचीव किया है कि मैं बड़ा लोगों को कि ये करो ये करो ये करो।
हम्म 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 हम्म।
ऐसे हैं बहुत सारे लोग जिनके पास इस तरह के बहुत सारे संदेश हैं नए बच्चों के लिए। मैं तो खुद अभी तक एक तरह से ढूंढता ही रहता हूँ अपने आप को और क्या होना चाहिए क्या नहीं। अपनी इतना ज़रूर है कि एक्टर अगर कोई बनना चाहता है तो उसे अच्छे काम, अच्छे एक्टरों के काम खूब देखने चाहिए।
जी।
और हो सके तो अपने आप को भी देखना चाहिए कि मैं करता हूँ तो क्या करता हूँ मैं, कैसे करता हूँ, ये देखो ये लोग क्या करते हैं।
हम्म हम्म
उनसे सीखना चाहिए कि कितनी ईमानदारी, कितनी कंसंट्रेशन, कितने फोकस तरीके से, कितनी मेहनत से वो काम करते हैं।
हम्म
और थोड़ा सा क्राफ्ट को, एक्टिंग को को ग्लैमर के हिस्से पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, बल्कि कैसे वो कैरेक्टर है, क्या वो करना चाहता है, जीवन में उसका उद्देश्य क्या है उस कैरेक्टर का, उसके, उसकी पसंद क्या है, उसकी उसकी नापसंद क्या है, वो अपने कौन से सह जो उनके पात्र हैं, किन से उसके क्या संबंध है, माँ से कैसे हैं, बाप से कैसे हैं, या दोस्त से कैसे हैं, या मेरे जो उसके कॉम्पिटिटर्स हैं उनमें किसके साथ कैसा संबंध है, ताकि आप उसको जी सकें उन रिलेशनशिप्स को।
हम्म
और जब उसमें आप विश्वास करने लगेंगे उन रिलेशनशिप्स में, तो आपका सारी बातचीत उस पर्टिकुलर पात्र के साथ या उस पर्टिकुलर पात्र के बारे में जब आप दूसरे से बात करेंगे, वो झलकेगी कि आप उसको पसंद कर रहे हैं या नापसंद कर रहे हैं, उसके प्रति आपके मन में गुस्सा है या बहुत प्यार है या एक भक्ति भाव है।
हम्म जी।
ये बहुत सारी चीज़ें टेक्स्ट को बहुत समझने की कोशिश करनी चाहिए और टेक्स्ट समझ में एक बार आ रहा है तो धीरे धीरे अपने, अपनी एक्टिंग में, अपनी अभिव्यक्ति में जितना उसको समाहित कर सकें हम।
जी। मतलब ये पूरा का पूरा एक प्रोसेस है।
हाँ हाँ पूरी प्रोसेस है और जो ज़िंदगी भर चलती है और आप कभी भी परफेक्ट नहीं होते हैं और कभी भी अपनी एक्टिंग को लेकर खुश मत होइए, ज़्यादातर उसमें कमियां ढूंढिए, निराश मत होइए, कमियां ढूंढिए और बेहतर करते जाइए और आखिरी उम्र के आखिरी पड़ाव तक तो आपको लगेगा और बेहतर किया जा सकता है।
हम्म हम्म। जी। जी। अ, सर आज आपको यहाँ पर पंडित सत्यदेव दुबे रास रंग सम्मान से सम्मानित किया जा रहा है, तो इस बारे में आप कुछ कहिए।
उसमें मैं क्या कहूँगा, अब वो रास कला मंच ने मुझे इस सम्मान के लिए चुना, इतनी इज्जत दी, मुझे बुलाया, मेरा सौभाग्य है, मैं खुश हूँ।
जी।
बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज किया हुआ फेस्टिवल है जो दिख रहा है। धन्यवाद कहूँगा कि I am happy to be here. और फिर खासकर पानीपत में ये हो रहा है और पानीपत मेरी अपनी जन्मभूमि भी है, वो एक एक्स्ट्रा उसका मेरे लिए एक्साइटमेंट है।
जी जी। हम्म। अ, सर जैसे आप एनएसडी गए थे तो वहाँ पर आपने दोनों चीज़ें की थी, आपने डायरेक्शन में भी स्टडी किया और आपने एक्टिंग में भी किया। तो सर आप जैसे एक्टिंग के लिए ही जाना चाहते तो डायरेक्शन की तरफ आपने कैसे, मतलब आपने किस तरह से डायरेक्शन को चुना?
दो साल तक एक्टिंग करते करते मुझे लगा मैं ख़राब एक्टर हूँ, बुरा एक्टर हूँ मैं।
हम्म।
हालाँकि पहले साल के बाद ही उस ज़माने में उस समय ये तय हो जाता था कि आपको किस विशेष वर्ग में भेजा जाएगा, और वो लोग जो हमारे डायरेक्टर थे उस समय अलकाजी साहब,
जी।
वो खुद तय करते थे कि आप किस विधा में बेहतर हैं, क्या आपको सूट करता है, आपको कहाँ जाना चाहिए। तीन विधाएँ होती थी, डायरेक्शन, एक्टिंग और टेक्निकल, स्टेज क्राफ्ट बोलते थे उसको। उन्होंने मुझे एक्टिंग में भेज दिया, उनको लगा नहीं एक्टिंग में ये बेहतर है, इनकी थोड़ी सी जो स्पीच है और डायलॉग डिलीवरी है, हिंदी है और जो भी है, या उर्दू थोड़ा बहुत ठीक है वो। और मुझे भेज दिया उन्होंने, भेज दिया, मैं आ गया सेकेंड ईयर। लेकिन करते करते मैंने ये पाया कि बहुत कुछ जो मैं करना चाहता हूँ वो मैं दरअसल कर नहीं पाता हूँ, या जो कर रहा होता हूँ वो उतना अच्छा नहीं होता जो मैं सोच रहा होता हूँ। और मेरे मुकाबले में दूसरे जो मेरे सहपाठी हैं, जो दूसरे एक्टर्स हैं मेरी ही क्लास के, वो कहीं ज़्यादा बेहतर अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, मैं नहीं कर पा रहा हूँ। मैं अंदर से शायद बहुत ही लो प्रोफाइल और शाई किस्म का स्टूडेंट हुआ करता था। मैं मैं इस लाइन में आया क्योंकि मेरी आंतरिक बुरी तरह से बहुत पैशन थी उसके प्रति, लेकिन मेरे पास बिल्कुल भी एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी नहीं थी मेरी, जो बहुत दिखावा, और उस वजह से मैंने महसूस किया कि मैं जो करना चाहता हूँ मैं कर नहीं पा रहा हूँ, तो कुछ ना कुछ कमी है, और बहुत मैं निराश और अपने आप को एक डिफीटेड महसूस करने लगा। और मैंने स्पेशल एक परमिशन ली कि मैं सेकंड ईयर दोबारा करना चाहता हूँ, क्योंकि I am not feeling competitive enough, confidence नहीं है मुझे, लेकिन इसलिए मुझे आप डायरेक्शन चेंज कर दीजिए।
हम्म।
ये एक बिल्कुल ही पहली बार इस तरह का एक केस आया था, किसी स्टूडेंट ने इस तरह की एप्लीकेशन दी थी, मगर हमारे डायरेक्टर्स ने और टीचर्स ने, एडवाइजरी कमेटी ने आपस में मीटिंग करके इस बात का फैसला लिया, ठीक है कोई स्टूडेंट अगर इस तरह से देखना चाह रहा है चीज़ों को और वो करना चाहता है, एक साल एक्स्ट्रा अपने बूते पर एक्स्ट्रा लगाने को तैयार है, तो उसको इतना मिलना चाहिए।
हम्म। जी।
तो फिर मैंने वो चेंज करके डायरेक्शन में आ गया।
हम्म।
कभी कभी कान आप सीधा ना पकड़ के ऐसे पकड़ते हैं आप। एक्टिंग डायरेक्शन में आने के बाद मैंने महसूस किया कि जब मैं अपने एक्टर से कोई सीन करना है उनसे बात करते करते मैंने महसूस किया कि मैं जब बात कर रहा हूँ, उस बात उनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ किसी सीन को, तब वो मेरा पूरे जो एक्टिंग को लेकर मेरे जो एप्रीहेंशंस थे, जो मेरे डर थे, डाउट्स थे, और जो मुझे लगता था कैसे किया जाए, वो समझाते एज ए डायरेक्टर जब मैं उनसे बात कर रहा हूँ तो मुझे लगा वो तो बहुत ही आसान हो गया है, एक्टिंग तो बहुत ही आसान चीज़ है।
जी। हम्म।
मगर उसके लिए मुझे एक थर्ड दृष्टिकोण से जब मैंने देखा चीज़ों को, टोटलिटी में देखा, एज ए डायरेक्टर देखा, तब वो एक्टिंग मेरे लिए बड़ी आसान सी दिखने लगी मुझे।
हम्म।
तो उसका नतीजा ये हुआ कि शुरू में दो चार पास कर किया मैंने, एज ए डायरेक्टर काम करता रहा थिएटर में काफ़ी पाँच सात साल में,
हम्म।
दस पंद्रह साल बल्कि। लेकिन साथ साथ मुझे धीरे धीरे कुछ रोल भी मिलने लगे, मेन रोल, उनकी भी बड़ी तारीफ होने लगी। और विद the result के जब मैं बारह या तेरह साल के बाद बम्बई गया 85 में, 72 में पास करके, तो वहाँ मुझे एक्टिंग के जो जो ऑफ़र आने लगे, और तब तक वैसे भी वो सारे कॉम्प्लेक्सेस से निकल चुका था मैं।
जी।
एक्टिंग बहुत ही मुझे लगता था कोई एज लॉन्ग एज एक आदमी करना चाहता है और उसे विश्वास है अपने डायरेक्टर के ऊपर और स्क्रिप्ट को लेकर समझ गया है, स्क्रिप्ट के अंतर्द्वंद, अंतर संबंध आपस के एक दूसरे के, और प्लस उसकी यात्रा क्या है कैरेक्टर की, और क्लाइमेक्स क्या है, क्या डाउन है, क्या, वो सब क्लियर हो गया था।
जी। हम्म। हम्म।
तो एक्टिंग मतलब मुझे लगा था एक ही बात है, एक्टिंग करनी है, डायरेक्शन करना है। और वहाँ जाकर मुझे एक्टिंग के काफ़ी ऑफ़र आने लगे जाते ही बम्बई जब मैं गया।
हम्म। हम्म।
तो नतीजा ये हुआ कि आज मैं एक्टर के नाम से ही जाना जाता हूँ। थिएटर में जब मैंने पास किया था और उसके दस साल तक भी मेरे को एज ए डायरेक्टर ही जाना जाता था।
जी। हम्म।
तो ये यात्रा ऐसे ही होनी थी शायद।
जी। सर आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और सर मेरा सौभाग्य है कि मैंने आपका इंटरव्यू लिया और मेरी पूरी टीम का भी सौभाग्य है सर। तो अपना ये कीमती समय देने के लिए रास मंच की, रासकला मंच की तरफ से और मेरी पूरे मतलब मीडिया मंच की टीम की तरफ से मैं आपका धन्यवाद करती हूँ सर।
अरे धन्यवाद, thank you so much, thank you.
Thank you sir.